नमस्कार, मैं सुशील पाल और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. नागरिकता संशोधन कानून सीएए पर मचे हंगामे के बीच राजस्थान से एक बड़ी खबर सामने आ रही
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
है।
अभी सचिन जी ने जो आपको कहा है कि रैली युवा आक्रोश रैली के रूप में आयोजित की जा रही है।
राजस्थान सरकार ने सीएए के खिलाफ शनिवार को विधानसभा में प्रस्ताव पास करते हुए केंद्र से इस कानून को रद्द करने का आग्रह किया है। इससे पहले सीएए के खिलाफ केरल और पंजाब विधानसभा में पहले ही प्रस्ताव पारित किया जा चुका है और अब सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पास करने वाला राजस्थान देश का तीसरा राज्य बन गया है।
जैसा पूरा देश जानता है, प्रदेश जानता है किस रूप में बीजेपी ने और एनडीए गवर्नमेंट ने देश को गुमराह करने के लिए
सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक राज्य सरकार ने एनपीआर के तहत मांगी गई नई जानकारियों को भी वापस लेने को कहा है।
जो असली मुद्दे हैं, आर्थिक जो हालात हुए देश के, रोजगार नहीं मिल रहा, रोजगार नौजवानों को नौकरी जा रही है, लग नहीं रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है, रुपये का अवमूल्यन हो गया है, पेट्रोल डीजल के दाम भी बढ़ते।
राजस्थान की पंद्रहवीं विधानसभा के चौथे सत्र के दूसरे दिन यानी कि शनिवार को सीएए, एनआरसी और एनपीआर के खिलाफ प्रस्ताव पारित हो गया है। इस दौरान सदन में विपक्ष ने जमकर हंगामा मचाया।
सिख, ईसाई, पारसी, बौद्ध एवं जैन विस्थापितों को भारत की नागरिकता देने के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी एवं देश के गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का आभार और अभिनंदन करता हूं।
बीजेपी ने सीएए के खिलाफ कांग्रेस की ओर से प्रस्ताव लाने को देश विरोधी बताया है। वहीं सीएए से पहले विधानसभा में एससी एसटी आरक्षण को बढ़ाने वाला 126वां संशोधन प्रस्ताव पारित किया गया। सीएए के खिलाफ संकल्प पत्र पारित होने के बाद विधानसभा की कार्यवाही को 10 फरवरी सुबह 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है।
आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मैं जानता हूं कि समय की मर्यादा है और इस बात का उल्लेख यहां हो चुका है कि केंद्र की सूची के संदर्भ में कोई संकल्प विधान परिषद पारित नहीं कर सकती।
वहीं राजस्थान सरकार ने नागरिकता संशोधन कानून के साथ एनआरसी और एनपीआर के खिलाफ भी विधानसभा में संकल्प पारित कर दिया है।
न्यायालय के अधीन जो सब जुडिस मसले हैं उन पर कोई सदन चर्चा नहीं कर सकता।
सदन में सीएए के खिलाफ प्रस्ताव के दौरान बीजेपी ने जमकर विरोध किया और हंगामा मचाया।
फिर भी आपने इजाजत दी, मुझे लगता है मुझसे ज्ञानी आप ज्यादा हैं, लेकिन मैं निश्चित रूप से इस नागरिकता संशोधन कानून की पृष्ठभूमि पर कुछ बात निश्चित रूप से कहूंगा और अपनी समय की मर्यादा में करूंगा।
जैसे ही संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल ने सीएए के खिलाफ प्रस्ताव रखा, वैसे ही बीजेपी सहित सभी विपक्षी मुख्यतः रालोपा विधायकों ने बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया की अगुवाई में प्रस्ताव के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी।
आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मैं बहुत ज्यादा इतिहास में नहीं जाऊं तो एक समय था जब भारत विश्व गुरु था, समृद्ध था, सनातन था, गौरवशाली था।
सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पर सदन में सतीश पूनिया ने कहा कि जब संसद ने यह कानून पारित कर दिया तो आप इसे लागू क्यों नहीं कर रहे हैं।
काल के थपेड़ों ने, मुगलों के आक्रमण ने, अंग्रेजों की हुकूमत ने इस देश को तोड़ा और मैं उस इतिहास में भी नहीं जाऊंगा।
पूनिया ने स्पष्ट कहा कि यह कानून तो आपके फूफा को भी लागू करना पड़ेगा, दुनिया की कोई ताकत इसे नहीं रोक सकती। कांग्रेस को शर्म आनी चाहिए। इतने सारे तथ्यों के बावजूद पीड़ितों के आंसू पोंछने के बजाय सीएए का विरोध कर रहे हैं।
आप सब लोग वाकिफ हैं, 1947 भारत की आजादी का दिन, लेकिन भारत की आजादी का सवेरा, लेकिन 14 अगस्त 1947 की रात वो काली रात थी जिस तरीके का दृश्य उत्पन्न हुआ, आप सब वाकिफ हैं इतिहास में।
पूनिया ने पाकिस्तान का उदाहरण देते हुए स्पष्ट कहा कि पाकिस्तान में 1941 में 13% हिंदू थे, जबकि अब पाकिस्तान में महज 1.6% हिंदू रह गए हैं। आपको बता दें कि केरल विधानसभा ने 31 दिसंबर 2019 और पंजाब विधानसभा ने 17 जनवरी 2020 को नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पास किया था।
न किसी दल ने लिखा, न किसी व्यक्ति और पंथ और बिरादरी ने लिखा, लेकिन ट्रेनें कट के आती थी। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में पीड़ित एवं प्रताड़ित हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी, बौद्ध एवं जैन विस्थापितों को भारत की नागरिकता देने के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी एवं देश के गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का आभार और अभिनंदन करता हूं।
आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मैं जानता हूं कि समय की मर्यादा है और इस बात का उल्लेख यहां हो चुका है कि केंद्र की सूची के संदर्भ में कोई संकल्प विधान परिषद पारित नहीं कर सकती। न्यायालय के अधीन जो सब जुडिस मसले हैं उन पर कोई सदन चर्चा नहीं कर सकता। फिर भी आपने इजाजत दी, मुझे लगता है मुझसे ज्ञानी आप ज्यादा हैं। लेकिन मैं निश्चित रूप से इस नागरिकता संशोधन कानून की पृष्ठभूमि पर कुछ बात निश्चित रूप से कहूंगा और अपनी समय की मर्यादा में करूंगा। आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मैं बहुत ज्यादा इतिहास में नहीं जाऊं तो एक समय था जब भारत विश्व गुरु था, समृद्ध था, सनातन था, गौरवशाली था। काल के थपेड़ों ने, मुगलों के आक्रमण ने, अंग्रेजों की हुकूमत ने इस देश को तोड़ा और मैं उस इतिहास में भी नहीं जाऊंगा, आप सब लोग वाकिफ हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस भारत की आजादी का दिन, लेकिन भारत की आजादी का सवेरा, लेकिन चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात वो काली रात थी। जिस तरीके का दृश्य उत्पन्न हुआ, आप सब वाकिफ हैं इतिहास में। न किसी दल ने लिखा, न किसी व्यक्ति और पंथ और बिरादरी ने लिखा, लेकिन ट्रेनें कट के आती थी, लाहौर से चलती थी, ये संदेश आता था कि ये भारत को तोहफा है। विभाजन दो लोगों की महत्वाकांक्षाओं पर हुआ, इतिहास साक्षी है, पंडित नेहरू और मोहम्मद अली जिन्ना। भारत बना, भारत आजाद हुआ, भारत लोकतंत्र बना, लेकिन पाकिस्तान की बुनियाद इस्लामिक देश के नाते ये उनके संविधान में साफ तौर पर लिखी है मित्रों। उसके बाद इकहत्तर में बांग्लादेश बना, लेकिन बीच के कालखंड में उन्नीस सौ पचास में नेहरू और लियाकत का समझौता हुआ मित्रों। उस समझौते में साफ लिखा हुआ था कि अल्पसंख्यक बिरादरी के सम्मान के हितों की रक्षा होगी, लेकिन भारत इन शर्तों पर खरा उतरा, पाकिस्तान खरा नहीं उतरा। मैं, मेरे पास कुछ ऐसे साक्ष्य हैं जो कुछ मौजूदा नेताओं के उन भाषणों से, उनके ट्विटर से, उनके लेख से संबद्ध हैं, कुछ इतिहास के तथ्य हैं। आप सब लोग, हम सदन के तमाम लोग स्वामी विवेकानंद जी को अनुसरण करते हैं। विवेकानंद जी किसी दल के नहीं थे, किसी पंथ और मजहब के नहीं थे, लेकिन अठारह सौ तिरानवे में शिकागो के उनके भाषण की गूंज पूरी दुनिया में आज भी सुनाई देती है। उन्होंने कहा, मेरा सौभाग्य है मैं दुनिया की ऐसी धरती पर पैदा हुआ जो सब धर्मों का सम्मान करता है, उनको शरण देता है। यहां से शुरुआत होती है किसी भी देश को उनको शरण देने की। आप और हम सब लोग महात्मा गांधी जी से वाकिफ हैं, उनके अनुयायी हैं।
उनकी चर्चा अक्सर हम लोग करते हैं और समय समय पर महात्मा जी ने जो बातें कही उनका अनुसरण हम लोग करते हैं। उनकी 150वीं जयंती हम लोगों ने मनाई।